अब करने के बाद बाकि सब लोग खेद गए हुए काम के लिए मैं और कहना करते हैं यह कहना के खिलोने पड़े हुए और कहना ठीक मेरे सामने है उसको दिखाता हूँ अब क्या कर रहा है और अभी इसका से सोने का टाइम तो है ने बट शायद तीन करें सो जाए भी ऐसे दो दो बज़े का टाइम में तो साइथ सो जाए तो भी शुलांग वैस को सकता है सो जाए इद्रा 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 इद्र एले करेले अब कि मियाव मिर्गा मिर्ग का मिर्ग अब हुए काना इद्रा इद्रा गिज्जाए गाब पाना मुन्नू पुन रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा थैठ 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 खड़ रहे खड़ रहे जरी दिया करना हुँआ तीक है चलो मुनू जी चाहरा, मुनोन जी करदें इस तरफ गूम बार निकल बार चल दी करा बार निकल इदर रहा इदर लाइसको कहा है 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 आया मिर्ग आया मिर्ग मिर्ग कहा है कहा है मिर्ग मिर्ग कहा है मिर्ग कहा है मिर्ग और अफ्र्रूद बॉलता बट्रूद लाइसी य्या थ्योगैने कि अपनी कोसला के पास और यहां पर दूद निकालना है काम चल रहा है इसका यह अपनी इस तरफ हो एक बैंस एक उस तरफ को पीछे अब हम अपने बैंसों को डिनर का इंतिजाम कर रहे हैं पर डिनर का गास जोता है इनके लिए ना मतलब खाना बोर रखेंगे इनके मूँ के मुख पास यह सारा गास है यहां पर और यहां पर हैडलाइट देखो इनकी कैसे जल दुए है अंदेर अंदर ने दिख रहा है अच यह अपने दो बैल हिर और मूती लाइट है अधिन में लाइट में थी पुरा दिन लो बच्चो लो बच्चो घास खाओ तो यह हमने घास डाल दिया इनको आज रात के लिए पुरा रात रात बर खाते रहेंगे घास को और अब घर चलेंगे यहां से तो अभी हुमें अपने किचन में और आज हम ऐसे डिनर में अपने साग बनाया है वह साग के साथ चपाती है और देखो इसको इदर लाड़ी को पिंदी लगी हुई है बहीं दूलन और यह चपाती है मतलब मैंसे रोटकों में खाई बैठा हम वाइल बूल गया था मैं कमर हुआ है तत्य गुति तत्य तत्य गुति प्रेश कर ले अगले दिन में और अभी मैं अपने घास पाले जमीन पर आप अभी घास करने काम चलाओ यह मारे घर से उपर बाले जमीने वहां पर आया हूं और में ब्रेकफ़ास्ट लेकर यहां पर आम और बापुजी घास काट रहे हैं उनगों को देखाता हूं कि क्ला यहां ऑपर और बस आईसे सुबह घड़ा है भी ना बज रहा है उस वाले तरब से बाकि इस तरब से भ फिर घर जाएंगे यहां से और यह अपनी घास वाले जमीन इस तरफ को उपर को कि यह सारी उस तरफ कभी घास काटा हुआ भी फास्त करने के वाद यह थोड़ा सामें गहास लेकर जा रहा हूं और जो चैघर लेकर हाँ अबम ब्रकतन मतलब सर्मसवेरबो लेकर जा रहा हूं बेंसों को थोड़ा सा घास टालूंगा और फिर घर जाएंगा भी फिर बोलती ही लंचे यह लेकि आना तो फिर लंच लेकि जाना पड़ेगा इदर ही आज सब बूल रहे हैं यह घरवाड़े की ऐसे से करना है कि अपने हिरोर मोती वहां पर देखा रहे हैं और यह घास लेकर आए मैं थोड़ा घास डाड़ूंगा इनको वेलों को तो यह डाड़ूंगा जो मकी का घास है और भेंसे यहां पर अपनी इनको अभी तक वह धूप आई नहीं है बस आ जाएगी थोड़ी सी इस तरफ को पे प्रेड़ इस प्रेड़ के वह असे नहीं आ रहा है बटिन को अभी धूप है यहां पर और इसका इस में चुटा सा बच्चा उसको बाहर बांद देंगे अभी वह अंदर यह ए चल टिंगू उठ क्या वाज ख्वा मुई यह हैं आज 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 चल शाबाश उपर चल उपर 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 अभी मैं अपने घर पर आगा हूं और यह देखो तुम सामने के पाड़ाओं पर दूप और आज की काफी ठंड होगी दूप काफी अच्छी लिग रही है यह देखो यह अपना गौँ और यह यहां पर थोड़ी सी मक्की बच्ची हुई है इसको निकालेंगे अभी हम और वहां पर हमने धान डा रहे हैं सूखाने के लिए यह दिन के दो बज़ रहे हैं माता जी वहां पर गास काट रहे हैं बापू जी वहां बैठके इसके साथ काके बात करें और वहां भी में लून्च्ANS लेके आया हूं यह इसमें चाबल और दाल वाकी है ज्यास केका यह दो शीन के कि आवाजे कि थी बैठा है कि ठीक नहीं जग आई थी बहुत बड़ी जग आई कि पानिर बहुत तला कि बात खेंड दिया माता है कि तरफ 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 यह जो लगे खादा रहे है कि इस तरह से देखो तो मतलब यह ना ऐसे घास पाली जमीन पर मतलब पूरा जंगल साही है तो यहां फिकनिक करने का अपना एक लगी बात है वह यम्मा और बापु की साथ बापु जब हो रहे हैं कि बड़े दूख चिलाए मैं करने तो लो कि पड़िट रचेड़ा दो आमां जै हूँ मने दर्ती माता को बात और दाल चड़ा दिया वई कर दी